प्रिय छात्रों नमस्कार। एनसीईआरटी गणित कक्षा नौवीं में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम लोग प्रश्नावली सात दशमलव एक का प्रश्न क्रमांक एक आज हल करने वाले हैं, जिसमें दिया गया है चतुर्भुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी है और ए बी कोण ए को समद्विभाजक समद्विभाजित करता है। देखिए आकृति सात दशमलव एक छः दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए बी डी है। बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं? तो ये हमारे लिए आकृति दी गई है। अब हम इसको ध्यान से समझते हैं। सबसे पहले तो आपको दिया गया है चतुर्भुज ए बी सी डी, तो आप ध्यान से देख सकते हैं कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है पूरा। साथ ही साथ ए सी बराबर ए डी है, जितना ए सी है उतना ही क्या है ए डी, इसलिए ये साइन बनाया हुआ है कि जितना ए सी है उतना ही क्या है ए डी है। अब और ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, कोण ए को समद्विभाजित करता है, इसका मतलब ये है कि अगर ये कोण पूरा साठ अंश का है तो ये तीस तीस में डिवाइड करता है। कौन सा रेखाखंड? ए बी। आपको ध्यान रखना है कि अगर ये ए बी रेखाखंड है ने जो पूरे कोण ए को समद्विभाजित करता है, इसका मतलब ये होता है कि जितना कोण यहाँ बना हुआ है उतना ही कोण फिक्स बिल्कुल यहाँ बना होगा, क्योंकि ए बी एक समद्विभाजक है। इसलिए आपको ध्यान रखना है, अगर पूरा का पूरा ये कोण यहाँ से लेके यहाँ तक का साठ अंश है तो ये यहाँ तीस हो जाएगा, यहाँ भी तीस, और तीस तीस का मतलब होता है कि जितना एंगल यहाँ बना हुआ है उतना ही एंगल यहाँ भी बना हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये आकृति दर्शाइए कि ए बी सी सर्वांगसम है ए बी डी। तो हमें दर्शाना है कि जो ए बी सी त्रिभुज आपको दिख रहा है ऊपर ए बी सी, ये ऊपर वाला त्रिभुज आपको दिख रहा है और उस, उसके सर्वांगसम है ए बी डी। तो आपको ये बताना है कि उसके सर्वांगसम है ए बी डी। तो इन दोनों त्रिभुजों में, एक ऊपर वाला त्रिभुज और एक नीचे वाला त्रिभुज, इन दोनों त्रिभुजों में हमें सर्वांग समता निकालनी है। और सर्वांग समता निकालने के लिए हमें दोनों त्रिभुजों में कोई तीन चीज़ें समान मिलनी चाहिए। चलिए यहाँ पर शॉर्टकट में थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पर पहले त्रिभुज में ये वाली भुजा ए बी सी त्रिभुज में ये वाली भुजा जो आपको दिख रही है, दूसरे त्रिभुज ए बी डी में इस वाली भुजा के बराबर है। तो पहली समानता तो ये मिल जाती है दोनों त्रिभुजों में। पहली समानता है कि जितनी भुजा ये है उतनी ही भुजा ये है। दूसरी समानता ये है कि ये वाला जो एंगल है कोण ए का सी ए बी उतना ही है बी ए डी, ये दोनों एंगल दोनों त्रिभुजों में बराबर हैं। और तीसरी विशेषता ये है कि ए बी जो है उभयनिष्ठ भुजा है, ये उस वाले त्रिभुज में भी है और इस वाले त्रिभुज में भी है। तो ये तीनों समानताएं हमें मिल चुकी हैं। तो हमें कोई भी, जब भी हमसे कहा जाए कि हमें सर्वांग समता हासिल करना है किन्हीं भी दो त्रिभुजों में, तो आपको क्या करना है, उन दोनों त्रिभुजों में कोई तीन समानता ऐसी निकालना है जो दोनों में बराबर है। तो यहाँ हम लोगों ने देखा है कि हमारे पास दो त्रिभुज हैं ए बी सी और ए डी बी। इनमें देखिए ये वाली भुजा इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है और ये भी उभयनिष्ठ भुजा है। चलिए इसको डिटेल में करते हैं। सबसे पहले जो हमें दिया गया है हम उसको लिख लेते हैं। तो लिखेंगे दिया है और हमें दिया गया है ए सी बराबर ए डी। सबसे पहले तो यही लिखना है जो क्वेश्चन में दिया गया है, ए सी बराबर ए डी, ये हमें दिया गया है। और ए बी जो है कोण ए को समद्विभाजित करता है। तो हमारे चित्र में यदि हम ध्यान से देखें इस चित्र में, तो जो ए बी हमारे पास है इसमें जो ये वाला कोण है इस कोण के बराबर है, तो ये भी हमें क्या करना है बताना पड़ेगा। तो इस वाले कोण को बताने के लिए ऊपर वाले, केवल ऊपर वाले कोण को बताने के लिए हमें लिखना पड़ेगा सी ए बी। फिर से देख लीजिए, ये ऊपर वाला कोण है तो इसको बताने के लिए हमें लिखना पड़ेगा C A B, C A B. और नीचे वाला जो कोण है इसको बताने के लिए हमें लिखना पड़ेगा बी ए डी। चलिए, और चूंकि ये दोनों बराबर हैं तो चलिए ऊपर वाला कोण बताइए कैसे लिखा जाएगा, कोण सी ए बी। चूंकि ये दोनों बराबर हैं इसलिए मैं पहले से ही बराबर का चिन्ह लगा लेता हूं। अब नीचे वाला ये जो एंगल है, जो कोण बना हुआ है, चलिए इसको बताइए। तो ये बनेगा कोण B A D, B A D, ये वाला है। अब ये दोनों कैसे हैं बराबर, क्यों बराबर है? हम लोगों ने बराबर तो लिख दिया लेकिन क्यों है, तो आपको लिखना है चूंकि कोण ए का, कोण ए जो पूरा का पूरा कोण ए, ये वाला कोण ए है, कोण ए का समद्विभाजक ए बी है। आपको इस तरीके से लिख के आना है, समद्विभाजक कौन है, तो आंसर है ए बी है। तो ये आपको बगल से भाषा लिख देनी है। चलिए और हम देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया गया है। और हमें कुछ भी नहीं दिया गया है, बस हमको दर्शाना है कि ये वाला जो कोण है, ये त्रिभुज है ए बी सी, ये सर्वांग सम है इसके, मतलब इसको अगर उठा के इसके ऊपर रख दिया जाए तो ये इसको ढक लेगा। तो अब सर्वांग समता तो हमें ज्ञात करना है, ये भी हम लिख लेंगे। सिद्ध करना है, ये ज़्यादा बेटर रहेगा, सिद्ध करना है।
त्रिभुज कौन कौन ऐसे त्रिभुज हैं जिसमें सर्वांग समता हासिल करनी है? ए बी सी त्रिभुज ए बी सी सर्वांग सम है, तो ये सर्वांग समता का चिन्ह त्रिभुज A D B, A D B. तो इस तरीके से हमें सिद्ध करना है। चलिए अब हम उपपत्ति ले लेते हैं। उपपत्ति, और यहाँ से हम तीन शर्तें जो मैंने शुरू में आपको बता दी हैं उपपत्ति में, तो आपको लिखना है त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए डी बी में। पहले तो ये लिखना होता है कि कौन-कौन से त्रिभुजों में हम लोग जा रहे हैं, तो आपको बता देना है कि त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी और दूसरा त्रिभुज बता दीजिए मुझे, त्रिभुज ए डी बी में। हम लोग इन दोनों त्रिभुजों में जा रहे हैं। अब इन दोनों त्रिभुजों में, इस वाले और इस वाले दोनों त्रिभुजों में ऐसी कौन-कौन सी समानता है, चलिए मुझे बताइए। तो पहला तो ये क्वेश्चन में दिया गया है कि ए सी बराबर क्या है, ए डी, और ये पहले त्रिभुज की भुजा है और ये दूसरे त्रिभुज की भुजा है, तो ए सी बराबर क्या दिया गया है, ए डी। चलिए लिख लेते हैं, ए सी बराबर दिया गया है हमें ए डी, और ये हमें चूंकि दिया गया है इसलिए आप ब्रैकेट में क्या लिख दोगे, दिया है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ये वाला कोण इसके बराबर है, ये भी हमें दिया गया है क्योंकि ये हमें, ये हमने लिखा है कोण ए का समद्विभाजक ए भी है, तो ये भी हमें दिया गया है। तो चलिए इसको लिख लेते हैं। कौन सा एंगल, सी ए बी, ऊपर वाला एंगल और नीचे वाला एंगल दोनों कैसे हैं, बराबर। ऊपर का कोण और नीचे का कोण दोनों बराबर हैं, तो चलिए इसको लिख लेते हैं। कोण सी ए बी बराबर है कोण, इसको देखते हैं तो B A C, B A D, sorry B A D, B A D, ये भी दोनों कैसे हैं, बराबर, ये भी हमें क्या है, दिया है। तो ये दोनों हम लोगों ने लिख लिए हैं जो हमें दिए गए हैं। अब ए बी जो आप चित्र में देख सकते हैं, जो ए बी है ये ऊपर वाले त्रिभुज की भी भुजा है और नीचे वाले त्रिभुज की भी भुजा है, तो हम लिखेंगे कि ए बी बराबर ए बी, ए बी बराबर ए बी, और ये क्या है, उभयनिष्ठ भुजा है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे उभयनिष्ठ भुजा है, उभयनिष्ठ भुजा। तो ये तीन समानताएं हो चुकी हैं। तो ये तीन समानताएं किन्हीं भी दो त्रिभुजों में यदि बराबर हों तो ये दोनों त्रिभुज कैसे हो जाते हैं, तो आंसर है सर्वांग सम हो जाते हैं। इसलिए त्रिभुज ए बी सी सर्वांग सम होगा तो यहाँ पर आप सर्वांग सम का चिन्ह बना देंगे, त्रिभुज ए डी बी। तो ये सर्वांग सम है, क्यों सर्वांग सम है, कौन सी अभिगृहीत लगी है तो आपको बता देना है। यहाँ पर देखिए ए सी और ए डी जो थी ये तो भुजा थी और ये कोण है और ए बी भी क्या है, भुजा है। चित्र में देख लेते हैं। अगर हम चित्र की बात करें तो ए सी और ए डी, ए सी और ए डी ये तो दो त्रिभुजों की भुजाएँ हैं और जो जो कोण का चिन्ह है ये कोण ही है और ए बी ये भी भुजा है। तो यहाँ दो बार भुजा आया है, एक बार कोण आया है। तो आपको क्या करना है, जो दो बार आया है उनको अलग अलग इस तरीके से लिखेंगे। जैसे दो बार क्या आया भुजा, तो आप लिखोगे भुजा, बीच में लिख दोगे कोण और फिर लिख देना है आपको भुजा। तो भुजा कोण भुजा, ये वाली सर्वांग समता है। देख लीजिए यहाँ पर क्या लिखा है, ए सी भुजा है, ए बी भुजा है और ये क्या है, कोण है। तो भुजा कोण भुजा सर्वांग समता से, सर्वांग समता से। तो ये आपको रीजन बताना होता है कि कौन सी अभिगृहीत लगी हुई है यहाँ पे। अब जब ये सर्वांग सम है तो इस हिसाब से इसका मतलब ये हो जाता है कि ये वाला त्रिभुज बिल्कुल बराबर है इस त्रिभुज के। तो ऐसी स्थिति में जो ये वाली भुजा है बी सी, ये भी बी डी के बराबर होगी क्योंकि ये दोनों सर्वांग सम सिद्ध हो चुके हैं। अगर इसको इसके ऊपर रख दिया जाए तो इसको ये वाली भुजा इसको ढक लेगी, ये वाली भुजा तो बिल्कुल कॉमन है तो ये तो ढक ही लेगी, और बी डी भुजा किसको ढक लेगी, बी सी को। तो जब बी डी भुजा बी सी को ढक लेगी, अगर हम इसको पलट दें कागज जैसा, तो बी सी भुजा किसको ढक लेगी, बी डी, या बी डी भुजा बी सी को ढक लेगी। इसका मतलब है कि बी डी बराबर है बी सी के। तो चलिए इसको भी हम लोग लिख लेते हैं। तो बी सी बराबर बी डी हो जाएगी। ये जो अन्य चीज़ें बचती हैं जो हम बाद में बराबर में लिख लेते हैं जब हमें पता चल जाता है कि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, तो उन्हें हम सर्वांगसम त्रिभुज के संगत अवयव बोलते हैं। सर्वांगसम त्रिभुज के संगत अवयव, तो इसे शॉर्ट फॉर्म में इस तरीके से लिखना होता है, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत अवयव। और क्वेश्चन में भी हमसे पूछा गया है कि आप बीसी और बीडी के बारे में क्या कह सकते हैं, तो हमने बता दिया है कि बीसी और बीडी भी क्या हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे। अतः बीसी और बीडी भी बराबर होंगे।
इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं और ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको बहुत आराम से पहले समझिए और इसको एक बार जैसा मैंने लिखा है आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इसे भी लिख सकते हैं और इसी तरीके से आपको एग्जाम में लिखना है ताकि आपका एक भी अंक ना कटे, और ये आप लिख सकते हैं इस तरीके से। Thank you.